आर प्रोग्रामिंग लेंगविच सीखने की सीरीज में हमारा ये वाला वीडियो इसमें हम लोग जो सीखने वाले हैं यहां हम लोग MySQL की टेबल्स को और उनके डेटा को और जो SQL में जितनी भी क्वेरीज चलती हैं उनको किस तरीके से हम लोग आर का यूज करके चला सकते हैं वो आज हम लोग देखेंगे तो आर को आप देख सकते हैं कितना powerful एक इसकी लाइब्रेटी हैं कि बहुत सारे उपरेशन्स हम इसमें कर सकते हैं तो चली स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं यहां मैंने एक MySQL के अंदर एक टेबल ग्रेट कर रही है लाइबरी नाम से और देख सकते हैं अब लाइबरी आइडी लाइबरी नेम और लाइबरी टाइब इसके अंदर कुछ डेटा है और इसका डेटाबेस का नाम ही यस और चलिए हम आजाते हैं वापस आर पर है इसको डेटा एक्oneans करना या उसके पर को वैरिये हमको चलाना है और का यूज़ करके तो इसके लिए हमको जो पेकेज लगेगा वो लगेगा हमको और लगेगा हमको और यहां पर लिखिए install.packages और यहां आप डाल दीचिए और mysql के अंदर r capital है mysql इस तरीके से आपको लिखना है और इसको install कर देना है मेरे laptop में यह already install है तो आप मैं इसको आगे बढ़ा रहा हूं और एक बार आप इसको install करने के बाद अब वापस आ यहां है आप bs code पर हम यहां पर code लिखना चालू करते हैं तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे जो आपको library यूज़ करना है चूंकि r mysql हम लिख देते हैं यहां पर library और r mysql मिल गई ठीक है अब यहां पर आपना code लिखना चालू करते हैं तो पहला जो आप किसी भी नाम से बना सकते हैं तो mysql connection नाम का वेरिवल बना देता हूं है और इसके अंदर हम क्या लेंगे सबसे पहले एक फंक्शन है अमारा db connect और db connect function के अंदर हमारे पास आता है यहां पर पैर्ला function mysql यह उसके बाद जो अगला function आएगा वो हमारा आएगा यह कुछ वैल्यूस हमको देना पड़ेंगी यूजर तो यूजर नेम जो हमारा है वो अभी अगर हम default देखें तो यहां पर रूट है जो आपका यूजर नेम वो आप डाल दीजिए यहां पर उसके बाद आता है password पासवर्ड यहां पर जो है वो ब्लैंक रखा है मैंने तो यहां मैं ब्लैंक छोड़ देता हूं पासवर्ड के बाद जो आता है वो आता है मारा db name लेटावेस का नाम है मारा यह वो इसके बाद जो आएगा वो आएगा host host में अगर आप कुसी server से आप कर रहे हैं तो वो address डाल दीजिए लेन पर कर रहे हैं तो IP address डाल दीजिए और अकर उसी computer पर कर रहे हैं तो यहां मैं यूज कर रहा हूं local host आप चाहें तो आप अपने साब से इसको change कर सकते हैं IP address डालन अब आयाते हैं लोग यह हमारा हो गया है इसको हम कर देते हैं save अब इसको मैं पहले test कर लेता हूं कि यह काम कर रहा है कि नहीं सबसे पहले तो हम लोग यह चेक करते हैं कि हमारा जो database है यह यह database है नहीं हमारा इसके अंदर यह हमारी चार टीबल है attend one author book और लाइबरी तो इसको हम प्रिंट कराके देख लेते हैं तो इससे में एक आइडिया लग जाएगा कि हमारा database connect हो गया है या नहीं तो database की टीबल्स को प्रिंट कराने के लिए यहां पर हमारे पास हमको मिलेगा इसके अंदर हम लोग पास कर देंगे कि इसको जो हमने बनाया था माइसको कनेक्शन कंट्रोल एस करता हूं चला कि हम लोग देखते हैं एक बार यह काम कर रहा है कि नहीं तो इदर क्या है यहां क्या प्रॉलम आई है चलिए इसको हम दूर एक तो डीबी करनेट का मैं फंक्शन के अंदर कनेट का सी कर्पिटल है और मायाइसकोल का मायाइसकोल पूरा यह करें तो जब भी आप टाइप करें तो एक बात ध्यान रखा करें कि इसमें जो आता है उसका यूज किया क करें तो यहां जैसे डीबी करेंट लिखना चाहूंगो तो यह देखिए आपको यहां पर यह सही जो फंक्शन है वह आपको मिल जाएगा दूसरा यह के सेंसिटिव है तो यहां आपको समस्य आ सकती है तो यह अमने कर दिया है अगला इसके अंदर कितनी टेबल्स के अंद कि इसका उपर हमको नहीं चाहिए तो यह उपर के माइस्कुल कनेक्शन जो हमने बनाया इसकी तुमको अवर्शकता पड़ेगी हम देखने वाले कि किसी एक टेबल से डेटा कैसे फैस करना है तो टेक्निकली हम दो यहां क्वेरी चला रहे है एसकुल की आर के प्रोग्राम तो उसके लिए हम एक काम करते हैं एक एक वैरीबल और बना देते हैं रिजल्ट नाम का जिसके अंदर हमारा डेटा स्टोर होगा और यहां हम लोग क्वेरी चलाएंगे तो फंक्शन हमको मिलता है यहां पर डीवी सेंट क्वेरी एक बाद फिरसे हम देख लेते हैं यह और इसके अंदर जो आएगा सबसे पहले वह आएगा हमारा माय यह जो हमने इसका वैरीबल बनाए था मैस्कुल कनेक्शन उसके बाद जो चीज आएगी वह आएगी इसकी क्वेरी तो क्वेरी हम लोग लिग देते हैं क्वेरी जो की होदी सेलेक्ट स्टार फ्रॉम जो हम यहां पर हम ले लेते हैं लाइबरी जो टेबल है उसको ले लेते हैं लाइबरी जो टेबल है उसको ले ले लेते हैं लाइबरी ठीक है और ठीक है सेलेक्ट स्टार फ्रॉम लाइबरी यह हो गया है हमको क्या प्रेंट कराना है प्रेंट हमको पराना है रिजल्ट तो यहां बना देते हैं और data frame में यहां पर हम ले ले लेते हैं फैच function का यूज करें और यहां लोग फैच करा लेते हैं किस चीज को result को फैच करा लेते हैं और इसके बाद अप चाहें तो एक और argument इसमें पास कर सकते हैं कि कितने आप आपको result चाहिए means कितने 5 चाहिए 6 चाहिए या पूरे चाहिए तो अभी इस केस में पूरे टेबल के जितने भी रिकॉर्ड से वो सभी फैच हो जाएंगे अगर यहां पर अगप कॉमा लगाकर एन इक्वल टू कुछ आप दे देते हैं 1 2 3 4 और 5 तो फिर उतने ही रिजल्ट आपके फैच होंगे तो भी मैं पूरे रिजल्ट फैच कर देता हूं डेटा.frame फैच रिजल्ट और यहां हम लोग प्रिंट कर देते हैं डेटा.frame को मैं क्वार कि अक्वार कि बुह कर देता हूं यहां यहां पर लाइवरी नाम की टेबल यहां Your antimic तो आपशा चूंद सकते हैं आप आप बर में एक्वंचा घ्च कर सकते हैं त्नमिन पनीट संद्पर as आपके अपर जाओ भी इसको करना चाहिए देखें यहां पर जो आपने प्रीज लाईए इस के लावा और भी चीज़ें आप इसके अंदर चला सकते हैं इसके इसके अंदर जिलीट में उसके लिए और वह पूरी इसमें काम करेंगी यहां पर तो इस तरीके से आप R का प्रोग्राम करके MySQL में भी पूरा का पूरा काम आप इसमें कर सकते हैं तो यह जो हमारा पैकिस्ता इसके अंदर जो R MySQL लाइबरीडियी है यह काफी पावरफुल लाइबरीडियी है जो कि MySQL के पूरे फीचर्स को आर की तो इस वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूं लाइक करें इस वीडियो को और जिलनों को यह वीडियो की आवशक्ता उन तक यह वीडियो जुरूर पहुचाए थैंक्यों पर वाचिंग और